आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीके से सिखाने वाली हूँ मारवाड़ी भिंडी की ये रेसिपी जो काफ़ी टेस्टी होने वाली है। ना ही आज बनाएँगे सब्जी, ना ही सिंपल भुजिया। आज मैं बनाने वाली हूँ मारवाड़ी फेमस डिश भरवा भिंडी की रेसिपी। इसमें क्या होता है, बेसन को आपको लगातार इसे भूनना पड़ता है और बहुत ही सौंधापन करना पड़ता है। लेकिन मैं आपको बिल्कुल ही सिंपल तरीके से बताऊँगी और ना ही आपको घंटों बेसन भूनने की ज़रूरत है और ना ही कुछ। तो सबसे पहले आपको ले लेने हैं भिंडी, और भिंडी आपको बिल्कुल ही मुलायम लेने वाले हैं। आप पीछे साइड से तोड़ के देख ले, अगर अच्छी तरह से टूट जाते हैं तो समझिए मुलायम है। और अच्छी तरह से धो के साफ कर लेने हैं और ये जो ऊपर के जो मुंदी होते हैं उसे कट कर लेने हैं और नीचे के जो पूंछ जैसी होती है उसे कट के आपको बराबर साइज में काट लेने हैं। और एक चाकू लेके बीच से इसे लगा देना है चीरा, इसे पूरा नहीं खोलना है, बिल्कुल ही आधा आपको कट करना है। और फिर मैंने एक प्याज भी कट कर लिए हैं। अब चलिए आगे की रेसिपी बताते हैं, वो भी शॉर्टकट तरीके से। तो सबसे पहले ले लेने हैं बेसन की जगह आपको ले लेने हैं बिहार की बहुत ही फेमस सत्तू। जी हाँ दोस्तों, ये भी चने से बनाई जाती है और ये जो भूनने का काम है लगातार आपको बेसन का, वो आपका काम इजी होने वाला है और इससे आप क्या होता है बहुत ही आराम से बना सकते हैं। फिर मैंने डाला इसमें स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाले हैं और एक चम्मच मैंने जीरा पाउडर डाले हैं। और मिर्ची का छोड़ के सभी जितने भी मसाले मैंने डाले हैं सभी भून के डाले हैं। और एक चम्मच मैंने डाला है भर के सौंफ। जी हाँ दोस्तों, सौंफ से इस जो रेसिपी है उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और सभी भुने हुए मसाले होने चाहिए, तभी ये इसका टेस्ट असली आता है। और क्या करना है, सभी को अच्छी तरह से मिक्स करना है। फिर मैंने डाला है आधा नींबू का रस और थोड़ा सा मैंने लिया है पानी और अच्छी तरह से आपको मिक्स इसे अच्छी तरह से कर लेना। ये देखिए बहुत ही गाढ़े बैटर बनाने हैं, बिल्कुल भी पतला नहीं करने हैं ताकि ये अच्छी तरह से फील हो जाए। और ये देखिए सौंधापन सी बहुत ही अच्छी महक अभी से ही आने लगी है। लेकिन हाँ, एक बात का याद रखें, सभी मसाले आपको भून के ही लेने, पहले तवे में अच्छी तरह से गर्म कर ले और भून ले और उसके बाद आपको भिंडी लेने हैं और इसके ऊपर अच्छी तरह से फीलिंग कर देना है। ये देखिए ईजीली फीलिंग हो जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर साइड साइड में अगर लग भी जाते हैं तो कोई भी बात नहीं है, उससे भी ये काफ़ी टेस्टी होने वाली है। तो इसी तरह सभी भिंडियों को मैं भर लूँगी। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है या मेरे बताने का तरीका आपको पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर करें दोस्तों। और ये देखिए इसी तरह मैंने भिंडियों को भर लिया है। सभी भिंडियों को इसी तरह आपको तैयार कर लेने हैं, बहुत ही ईजी तरीका है। अगर आप भिंडी ज़्यादा ले रहे हैं, इसके ज़्यादा मात्रा में है, तो आप मसाले की क्वान्टिटी बढ़ा दें, तभी इसका असली टेस्ट आएगा। और भिंडियों को सभी को मैंने अच्छी तरह से तैयार कर लिया है। अब आपको लेने हैं एक सिंपल से पैन। ये देखिए थोड़े मोटे लेयर के पेन होने चाहिए, मैंने एक चौड़ी वाली लेयर की बर्तन लिए हैं। और फिर थोड़े से मैंने डाले हैं ऑयल, रिफाइंड तेल, और फिर मैंने डाला है सभी प्याज को। और प्याज को क्या कर लेने हैं, हल्का सा आपको भून लेना है, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है, बहुत ही हल्का बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होने चाहिए, बिल्कुल हल्के से भून लेने हैं। और इसमें आपको डाल देने हैं हल्के से नमक, और नमक डाल के इसे आप निकाल लें।
और वही बर्तन में फिर से अब मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ तेल और तेल को अच्छी तरह से गर्म होने के बाद जितने भी भिंडी है सभी को आप डाल दें। ये देखिए, जितने भिंडी इसमें आ सके आपको डाल देने हैं और अच्छी तरह से बर्तन गर्म होने चाहिए, तभी ये ज़्यादा टूटेंगे नहीं। और इसे लगातार चलाते हुए आप ऊपर के लेयर इसे अच्छी तरह से आपको क्रिस्पी कर लेने हैं। लगातार आप इसे भूनें, फिर कवर करें, फिर से भूनें और इसे कवर कर करके आपको इसे अच्छी तरह से भून लेना है। रुकिए रुकिए, अभी इसका एक टेस्ट और भी बाकी है, नहीं तो ये ऊपर के जो लेयर है वो बहुत ही फीकी फीकी लगेगी। तो इसे भी अभी हम लोग टेस्टी बनाने वाले हैं। पहले अंदर को आपको अच्छी तरह से पका लेना है। ये देखिए, इसी तरह आपको प्रेस करने हैं और अच्छी तरह से सभी में मसाले में कोट हो जाना चाहिए और बहुत ही अच्छी सी महक आनी चाहिए। उसके बाद आपको डाल देने हैं प्याज। ये देखिए, प्याज मैंने डाल दिया है। उसके बाद सभी को अच्छी तरह से मिक्स करना है। लगातार मिक्स करते हुए फिर आपको इसमें डालना है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, तभी तो ये ऊपर से भी अच्छेदार और मसालेदार लगेंगे। और हाँ दोस्तों, सौंफ का यूज इसमें ज़्यादा करना है। सौंफ से ही बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और सौंफ को जब भी ले तो इसे अच्छी तरह से भून के थोड़े से कूट ले, उसके बाद आप यूज करें। तो कैसी लगी आज की हमारी ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़बरदस्त भिंडी की रेसिपी, ये हमें आप कॉमेंट सेक्शन में बताएँ। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।